मैं आप सब का शागत है आज इस वीडियो में मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ कुछ इस वीडियो आप सब के लिए बहुत ही helpful होने वाली है तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें तो चलिए वीडियो शुरू क रले हैं हमारा सबसे पहला वाइड है एकम प्लेय अकॉम्पलीलिस मीजिज पूरा करना और ब्रैकेट में भी लिखा है उसका मतलब है वर्व एक और दूसरा है अकम पर तो इसलिए मैंने दूसरे पर नमबर है टो सेकंड नमबर पर है आपक्षन आपक्षन इसने है और दूसरा है एफेक्टेशन आपक्टेशन एक्टेशन मीज दैखावा या डौंग今 नैक्स्ट वर्ड एफ्लूएंस एफ्लूएंस मीज प्रचुरता और दूसरा एफ्लू possono객 फ्लून consists बहिस्ठ प्रवाग करेंर वर्ड ऐर एर मीस हवाब ऐर द्रीविश उत्राधिकारी ये एवर्ड एईलियन एविदेशी या पराया दूसरा है ऐलाइन लाइन मीस जोड़ना और अगले एल मेंट एल मेंट मीस विमारी काила इलमेंट element means तत्व या आवयाव next word है allude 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 means इसारा करना और next है allude allude means तालना और 10 नमबर पर है emoral जो एक adjective है नीती निर इसका मतलब होता है नीती निर पेक्ष और अगला है immoral immoral means unethic antic antic means विचित्र यह एक noun है और next है antic antic means प्राचीन यह एक adjective है और 12 नमबर पर है appraise appraise means हून ल्यांकन करना और next है appraise appraise means शूचित करना next है essay essay means सुद्धता की जाच करना जो ए से शुरू है और next है essay जो ई से शुरू है और एक noun है और जिसका मितलब होता है निवन्द next word है asses asses means कर लगाना और next है ashes asses means भश्म या राख next word है attach attach means जोडना और next है attach attach means राजदूद ऐसा है 16 नमबर पर है oral oral means करेड़ सम्बंदी यह एक adjective है और next है oral oral means मौखिक 17 नमबर पर है addicted addicted means आसक्त जो एक adjective है in bad sense next है devoted devoted means आसक्त होता है in good sense जो एक adjective है और next है illusion illusion means प्रशंग और illusion illusion means भरम avet avet means कम होना और avet avet means निपोर opposite opposite means उपयुक्त या उचित opposite opposite means blom avet avet means हटाना या टालना next है revert revert means पूर्विस्थिती में आना और next है application application means प्रासना पत्र next है implication implication means अभिप्राय next है equate equate means निर्दोष ठहराना next है quit quit means छोडना या त्यागना next है afflict afflict adjective afflict means period inflict inflict means प्राहार करना next object means घ्रड़ेट object object means उद्देश जो एक नावन है और object है adjective next है affirm affirm means जोड़ देकर कहना confirm confirm means पुष्टी करना next word है antagonist antagonist means बैरी या प्रतिपक्षी प्रोटागोनेश्ट प्रोटागोनेश्ट means पहलवान next है abdicate abdicate means पद का त्याग करना abrogate abrogate means निरस्ट करना erogate erogate means जूठा दावा करना derogate derogate means अनादर करना astronomy astronomy means खगोल विज्ञान astrology astrology means जियोतिस सास्त्र next word है aviary aviary means चिडिया खाना apiary apiary means मैधु मक्की पालन का स्थान तो यह थे कुछ confusing words I hope आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरू कर दे thanks for watching